जी हाँ चीज कॉंड रोल I hope आप सब ठीक होंगे तो चलिए शुरू करते हैं रसेपी के साथ तो सबसे पहले मैंने एक मीडियम से इसका कॉंड बॉयल किया है उसके बाद मैंने एक बड़ा कैपसी कम मीडियम चॉप रखा है इसके बाद मैंने 8-10 सूखी लाल मिर्च लिये इसको मैं ग्राइंडर में पीस के इसके चिली फ्लेक्स बनाने वाली हूँ फिर मैंने 200 ग्राम चीज लिया है चीज आप चाओ तो जादा भी रख सकते हैं अगर आपको चीज जी रोल बनाना हो फिर मैंने 4-5 या 3-4 हरा कांदा लिया है इसको भी मैंने मीडियम ली चॉप ट रखा है उसके बाद मैंने 2 बड़ा चमच लसन का पेस्ट लिया है और फिर मैंने 1 बड़ा चमच काली मेरी लिया है और यह मैंने 2 चोटे गाजर को ग्रेट कर दिया है तो एक बड़ी कड़ाई गरम करेंगे, उसके बाद उसमें तीन बड़ी चमच बटर दालेंगे, अब बटर को अच्छे से मेल्ट होने देंगे, जैसे ये बटर मेल्ट हो जाता है, हम उसमें हरा प्यास दाल देंगे, उसके बाद हम उसमें डालेंगे, कैपसिकम, यानि की श और फिर मैं इसके उपर नमक चुड़ा दूगी नमक आप स्वादा नुसार रखेगा अब इस चारी जो भी इंडूरेंस दाले इन सब को अची तरहीं से मिक्स कर देना है अब उपर से मैं चिली फ्लेक्स तालने वाली हूँ आप चिली फ्लेक्स में जितने भी चिली यूज कर रहे हो तीन चार पांच जितनी भी वह आप अपनी तीक्या आपको जितना चीए उससाब से लेना है उसके बाद मैंने चार बड़ा चमच मायोनीज दाला और फिर 200 ग्र तो बस इतना ही क्रीमी आपको रखना है अब मैं बनाने वाली हो बैटर तो सबसे पहले उसके लिए मैंने लिया दो बड़ा चमच मेंदा अब इसमें मैं पानी दीरे-दीरे करके दालूगी एक साथ नहीं दालूगी और पानी दालते दालते ही मिक्स करते जाओंगी ताकि वह गाट ना हो जाए अब इस अच्छी तरीके साब को मिक्स कर देंगा बिल्कुल ऐसे हो जाना चाहिए इतना ही ना एकदम पतला ना एकदम गाड़ा बिल्कुल यही कंसिस्टेंसी तो सब तो भी हम बनाने होने रोल तो उसके लिए आपको सबसे पहले एक स्क्वेर करना है था मैं देखा बस वही लगा देना है अपने फिंगर से अच्छी तरीके से पूरे कोनों में अब यहां से मैं लेफ्ट हैट से फोल्ड करूंगी और फिर राइट से भी फोल्ड कर देंगी आपको इतना ध्यान में रखना है कि अच्छे से स्टिक हो जाए खुला न गा दिया अब इसे वापस से एक और फोल्ड करना है यह फाइनल हो घर अब यह अच्छी तरके से हमारा रोल डीफ्राइक करने के लिए रेडि हो गया है मैं अच्छी तरके से पैक किया है ना कई से बीग नहीं होना चीए इतना ध्याग में रखनेका वरना अब तो अब हमें तेल गरम करेंगे बड़ी सी कड़ाई में और यह मैंने रोल फ्राइ करने के लिए रख दिया अब इसे तब तक फ्राइ करना जब तक कि इसका कलर लाइट ब्राउन ना हो जाए मैंने मीडियम फ्लेम पर फ्राइ किया था तीन से चार मिनिट के लिए और यह फ्राइ हो चुका है अब कोई जो कलर नजर आ रहा है बस यही कलर होना चाहिए तो बस अब इसको निकाल दो कोई भी टिश्य पेपर पे रखो या तो कोई न्यूस पेपर पे ताकि इसके इंदर को ट्राइ करो जल्दी से जल्दी और प्लीज कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी शेयर भी करना और हां आपकी भी तरफ से अगर को सेजेक्शन हो तो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सब अब इससे लंच में खालो breakfast में खालो या evening snack में ख है